Hello friends, welcome to ABHI CLASSES. मैं रंजीत कुमार आप लोग का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। आज मैं झारखंडआठवींबोर्डपरीक्षा जो 2019 में देने वाले हैं उनके लिए मैं पार्ट टू लेके आया हूं, जो कि जीवविज्ञान के होंगे बायोलॉजी। और यहाँ पे ये जो पार्ट टू रहेगा मेरा रिक्त स्थानों की पूर्ति करें। इसके पहले मैं पहला पार्ट इसका ऑलरेडी अपलोड कर चुका हूँ, जिसने नहीं देखे हैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक लगा हुआ, वहाँ पे जाके देख सकते हैं। या तो आप हमारे झारखंडआठवींबोर्डपरीक्षा के प्लेलिस्ट पे जाएं, वहाँ पे आपको बहुविकल्पीय प्रश्न के भी कुछ क्वेश्चन आपको मिल जाएंगे, चार पार्ट्स। ठीक है, तो चलिए हम लोग बात करते हैं यहाँ पे पहला क्वेश्चन कि गेहूं की रस्ट डैश के कारण होती है। देखिए यहाँ पे गेहूं की रस्ट जो है ना कवक के कारण होती है। किसके कारण? कवक। तो यहाँ पे आपको क्या लिखना, कवक। तो यहाँ पे आप लिख सकते हैं कवक। क्लियर। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है कि गेहूं जंतुओं के नर युग्मक डैश कहलाते हैं। आपके पास ऑप्शन भी नहीं रहेगा, इसलिए आपको ये समझना है। जंतुओं के नर युग्मक जो कहलाते हैं, क्या कहलाते हैं? शुक्राणु। तो आप यहाँ पे लिख सकते हैं शुक्राणु कहलाते हैं। क्या? शुक्राणु। क्लियर। तीसरा होता है चेचक के टीके की खोज डैश ने की। टीके की खोज किसने की? चेचक के टीके की खोज अगर देखा जाए तो एडवर्ड जेनर ने किया। कौन किया? एडवर्ड जेनर ने। तो आपको यहाँ पे ये चीज़ भरनी है। क्लियर। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं, हम आपको यहाँ पे साइड में भी लिख दें, यहाँ पे आपको लिखनी है इसको। क्लियर। अब आता है टेडपोल का मेढक में रूपांतरण। देखिए टेडपोल जो होता है एक तरह बोल सकते हैं मेढक, मेढक जो होते हैं बच्चे जन्म जो देते हैं ना, तो एक पहला क्या होता है टेडपोल होता है। और टेडपोल का जो ये मेढक में जो रूपांतरण होता है ना, इस कर, इसको क्या कहते हैं? कायांतर कहते हैं। क्या कहते हैं? कायांतरण। क्या कहते हैं? कायांतरण। ठीक है, तो यहाँ पे आपको यहाँ भराएगा कायांतरण। क्लियर। अब नेक्स्ट जो फाइव नंबर क्वेश्चन आता है कि पुरुषों में डैश लिंग गुणसूत्र पाए जाते हैं। आपको पता है पुरुषों में क्या चीज़ पाए जाते हैं? एक्स और वाई, जबकि स्त्रियों में क्या पाए जाते हैं? एक्स और एक्स। ये इनके गुणसूत्र है। पुरुषों के गुणसूत्र है एक्स और वाई, जबकि स्त्रियों में एक्स और एक्स पाया जाता है। क्लियर। अगला क्वेश्चन आता है सिक्स नंबर कि हार्वेस्टर मशीन के द्वारा फसल डैश की जाती है। हार्वेस्टर एक तरह का मशीन है जिसका उपयोग क्या करते हैं कि फसल को कटाई के लिए किया जाता है। इसलिए यहाँ पे आप लिख सकते हैं हार्वेस्टर का यूज जो क्या किया जाता है, कटाई के लिए किया जाता है। क्लियर। नेक्स्ट क्वेश्चन अगर सेवन नंबर अगर देखा जाए तो बोलता है फसल उगाने से पहले प्रथम चरण मिट्टी को डैश की जाती है। आपको पता है फसल उगाने से पहले आपको क्या करना होगा, मिट्टी को तैयार करना होगा। जैसे कि मिट्टी का पहले जैसे उसको हल से चला के उसको उसका पुलाव करना होगा, मतलब बोल सकते हैं जोतना पड़ेगा। तब उसके बाद क्या करता है, उसमें हम लोग कोई भी बीज को डालते हैं ताकि वो अच्छे से उपज हो जाए, ताकि वो अंकुरित होने में किसी प्रकार से प्रॉब्लम ना हो। इसलिए क्या मिट्टी को हल्का करना, सिंपल से बोल सकते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे आप भर सकते हैं कि यहाँ पे तैयार करना, मिट्टी को तैयार करना यहाँ पे आएगा। क्लियर।
अब अगला क्वेश्चन आता है एट नंबर। अगर एट नंबर अगर यहाँ पे देखा जाए तो कहता है सजीवों में आनुवांशिक गुणों के वाहक। उससे पहले यहाँ पे क्वेश्चन है कि डैश में आंतरिक निषेचन होता है। तो किसमें आंतरिक निषेचन होता है? मनुष्यों में। आपको पता है मनुष्यों में क्या होता है? आंतरिक निषेचन। और सजीवों में आनुवांशिक गुणों का वाहक का क्या होता है? जीन होता है। मतलब कि एक सजीव से दूसरे सजीव में, मतलब बोल सकते हैं कि जो सजीव होते हैं जो अपने जैसे एक नए संतति नए संतति को जन्म देती है, तो उसमें क्या होता है, वो जो जो मादा या पिता के जो जीन मतलब कि जो गुण होते हैं वो जीन के माध्यम से क्या होता है उसके बच्चे में आ जाते हैं। तो ये बोल सकते हैं सजीवों में आनुवांशिक, इसको कहते हैं ये जो आनुवांशिक गुण होते हैं ना, तो वह किस कौन है? जीन है। क्लियर। तो यहाँ पे ऑप्शन में आपको लिखना है क्या? जीन। तो पहला वाला में मनुष्य होगा, दूसरा यहाँ पे क्या होगा? जीन। अगला क्वेश्चन आता है टेन नंबर, प्याज की झिल्ली में डैश होती है। अगर प्याज की झिल्ली अगर बता जाए तो उसमें एक क्या होती है? कोशिका भित्ति। तो आपको यहाँ पे लिखना होगा कोशिका भित्ति, ठीक है। तो अब चलिए हम लोग आगे बात करते हैं कि यहाँ पे इलेवन नंबर क्वेश्चन, डैश नर द्वारा सॉरी नर द्वारा डैश हार्मोन स्रावित होता है। तो आपको पता है नर के द्वारा कौन सा हार्मोन स्रावित होता है? टेस्ट्रॉन। क्या होता है? टेस्ट्रॉन एक हार्मोन है जिसको जो कि बोल सकते हैं नर के द्वारा उत्पन्न होते हैं, स्रवण होता है, ठीक है। तो यहाँ पे आप लिख सकते हैं टेस्ट्रॉन। क्लियर। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन आता है पोलियो। पोलियो डैश के द्वारा उत्पन्न रोग है। देखिए पोलियो एक तरह का बीमारी होता है, आपको पता है, जिसमें कि जो बीमारी जो ये उत्पन्न होती है ना, उसका रीज़न है वायरस, ठीक है। तो या तो वायरस बोल सकते हैं या तो इसको विषाणु भी बोलते हैं, ठीक है। विषाणु के द्वारा ये बीमारी क्या होता है, पोलियो फैलती है। नेक्स्ट आता है क्षतिग्रस्त बीज जल की सतह पर डैश लगेंगे। देखिए जो क्षतिग्रस्त, जो कि अगर आप जो बीज आते हैं, मान लीजिए खेत में कोई भी आप बीज बोए रहे हैं, तो वो क्या करेगा, जैसे कि पानी उसमें डालेंगे तो वो बीज क्या होगा, ऊपर की ओर जाएगा। जो कि मतलब कि खराब बीज होते हैं ना, वो क्या होता है पूरे अंदर से पूरे खोखले होते हैं, तो वो हल्के हो जाते हैं और पानी में क्या होते हैं, तैरना स्टार्ट हो जाते हैं। या तो किसी तरह का वो क्षति क्षतिग्रस्त बीज होंगे तो पानी में क्या करने लगेंगे, तैरने लगेंगे। तो इसलिए यहाँ पे हमको लगे लिखना होगा तैरने लगेंगे, ठीक है। अब आता है जिसे फोर्टीन नंबर क्वेश्चन, संकट यापन स्पीसीज डैश है। तो आपको पता है ना यहाँ पे बाघ, स्पीसीज मतलब होता है एक प्रजाति, जो बाघ की जो प्रजाति है ये क्या होगा, ये संकट संकटापन्न स्पीसीज है, मतलब कि इसकी संख्या धीरे धीरे घट रही है, जो कि एक समय ऐसा होगा कि ये जो खत्म हो जाएगी, ये एक बोल सकते हैं संकट संकट में है, तो इसको क्या करना है, संरक्षण देना आवश्यक होता है। इसलिए मतलब कि बाघों को क्या कर किया जाता है, संरक्षित, क्योंकि हमारे पता है पारिस्थितिक बोल सकते हैं जो हमारे पर्यावरण के लिए ये जीव भी जो होते हैं, जंगली जीव भी काफ़ी महत्वपूर्ण होती है ताकि वातावरण को संतुलित कर सके। क्लियर। नेक्स्ट आता है जंतुओं द्वारा प्राप्त खाद्य पदार्थ डैश है। आपको पता है जंतु के द्वारा जो पदार्थ है तो बोल सकते हैं शहद हमारा क्या है, जंतु के द्वारा पदार्थ खाद्य पदार्थ है, तो हम लोग यहाँ पे लिख सकते हैं शहद, ठीक है। तो यहाँ पे हम लोग आज बात किए जो मेरा ये सेकंड पार्ट्स था जो रिक्त स्थान वाले, तो ये मेरा यहाँ पे हम लोग पंद्रह क्वेश्चन बात किए और यहाँ पे आप देख सकते हैं पंद्रह क्वेश्चन का मैं यहाँ पे आपको ऑप्शन आंसर भी लिख दिया हूँ एक एक करके। एक नंबर में कवक होगा, दूसरा शुक्राणु, तीसरा में एडवर्ड जनरल होगा, तीसरा में कायांतरण होगा, पांचवा एक्स वाई, छठा में कटाई। इस प्रकार से हम आपको सारे का आंसर भी दे दिए हैं, ठीक है। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं, इसको अच्छी तरह से एक बार लर्न कर लीजिएगा। छोटा छोटा पार्ट्स करके दे रहे हैं ताकि आपको एक बार में क्विक से तुरंत लर्न हो जाए, ताकि इससे कोई भी क्वेश्चन आए तो आप टच मतलब कि एग्जाम में लिख सकते हैं, ठीक है। तो आपको वीडियो बताइएगा, वीडियो आपको कैसा लगा तो लाइक ज़रूर कीजिएगा, लाइक करना मत भूलिएगा। और हमें ये वीडियो को शेयर ज़रूर कर दें दोस्तों तक, चाहे Facebook व्हाट्सअप जहाँ भी चलाते हैं वहाँ पे आप इनको शेयर कर दें। और हमें कमेंट करके बताएं कि वीडियो आपको कैसा लगा और कितनी जल्दी आपको याद हो जाएगी। और ये जो जो न्यू है इस चैनल पे न्यू आए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें, क्योंकि यहाँ पे देखिए जो एट क्लास वाले हैं उनके लिए नाइन्थ के लिए बेनिफिट होंगे, क्योंकि यहाँ पे नाइन्थ में जो है आपको शुरू से वो बोल सकते हैं बिगनिंग से आपको पढ़ाया जाएगा एक ट्यूशन लाइक। और जो सेवन्थ में है तो उनको तो एट के लिए तो बहुत अच्छे से पढ़ाया जाएगा। तो अपने छोटे भाई को बोलते हैं, और टेंथ के लिए तो वीडियो बहुत सारा पड़ा हुआ वो वहाँ से आप देख सकते हैं। या तो उनको अगर आप लोग के ज़रूरत होगा तो उसको हम शुरू शुरू से फिर से मैं एक बार क्या करेंगे उसको मॉडिफाई करके फिर और सरल करके लाएंगे। तो चलिए आज इतना ही, मिलते हैं हम आपको अगले पार्ट्स में, तब तक के लिए बाय।